हेलो गाईज, 14 अगस्ट 2022 मनसुंदर के फुल एपिसोड को हम एक्स्प्लेइन करेंगे तो वीडियो पर बने रहें अगर इससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे और दबा दीजे बेल आइकन एपिसोड की सुरुवात है पुनम, रुचिता के बारे में जली कुटी बाते कहते हैं कि इस रुचिता की वज़े से मेरा बेटा मरते मरते बचा है जैसे उसे होस आएगा मैं अच्छा खाना खिलाऊंगी तो ताकत आजाएगी मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा इतने में एंट्री होती है रुचिता की रुचिता को देखकर पुनम के होस उड़ जाते हैं और खाने वाली थाली नीचे गिर जाती है फिर रुचिता पुनम के पास आकर कहती है कि आपको भी यकीन नहीं हो राना कि मैं वापस आ गई वो भी बिल्कुल सही सलमत मुझे भी पता नहीं माम है कैसे बच गई तो पुनम केती है ये कैसे बतलब बाबा ने तुमें कुछ भी नहीं किया तो रुचिता केती है कौन से बाबा माम है किसी बाबा को नहीं जानती मुझे सिर्फ इतना पता है मा की मेरी देवीमान ने रक्षा की ये देखिये ये फूल उन्हाने मुझको दिया फिर पुनम मन में सोचती है की ये तो वही साड़ी है जिसमें रुचिता को हमने दफनाय था फिर उचिता कहती है की मा बाकी सब लोग का हैं तो रुचिता कहती है कि निहार जी को क्या हुआ मेरी वज़े से तब्यत खराब कर ली ना उन्होंने मैं अभी उनसे मिल कर आती हूँ जैसे ही रुचिता उपर जाती है तो रेलिंग पर लगी कील चुबने से रुचिता के हाथ पर खून आ जाता है फिर पूनम पीछे जाकर देखती है तो वो खूनी होता है पूनम कहती है सचमुच का खून ये भूतों के खून कब से आने लग गया इसके तो साड़ी भी वहीं पहनी वी थी जिसमें इसको दफना है था और ये बाते भी ऐसे कर रहे है जैसे पिछले दिनों क्या हुआ इसे पता ही ना हो पता करना पड़ेगा इधर निहार की हालत देखकर रुचिता क्या खे फटी की फटी रह जाती है रुचिता को देखकर नरेस कहते हैं कि रुचिता तुम कहां चली गई थी तो दादी भी कहती है कि निहार रुचिता रुचिता कर रहा था कहां चली गई थी तुम तो रितु कहती है कि रुचिता निहार भया तुमारे बिना एक पल भी नहीं रह सकते तो रुचिता कहती है कि दादी भाबी मैं क्या बताऊ आँ आपको मैं कहां थी कैसे आई इसका जवाब तो बाबा ही देंगे पुनम जाती है बाबा की गूफा में बाबा, बाबा, कब से फॉन कर रही हूँ बाबा मेरा फॉन ही नहीं उठा रहे हैं अरे बाबा, आप है कहाँ हो नहो ये बाबा कोई पाखन्डी है बाते इतनी बड़ी-बड़ी और दर्शन इतने से, इसे की वज़े से न, ये बिच्छु है न, मेरे निहार को काड़ गया है रुचिता की जगह, उपर से रुचिता की इस आत्मा को बसम करने की जगह, वापस उसके रुचिता के सरीर में डाल कर उसे जिंदा गड़ दिया, मेरे सारे पैसे लूटकर पैठी है, बैठे बैठे वह जबकी ले रही है, फिर रुचिता निहार से कहती है, निहार जी आप उठके, I'm sorry मैं आप से बहुत दूर हो गई थी, लेकिन अब मैं आपको अकेला छोड़ कर कहीं नहीं जाएगी निहार जी, ये वादा है मेरा, इतने दिनों तक निहार खाना खाते हैं, और दोनों रोमेंटिक हो जाते हैं, इतने में निहार अपने हाथ से वास रुचिता के उपर फैंक देता है, जिससे रुचिता नीचे जुख जाती है, और वो गिरता है जाकर काच पर, जिससे पूरा काच तूट जाता है, फिन्हार ड़ जाता है कि पूरी तरह से हडबड़ा जाता है तो रुचिता कहती है मैं बिल्कुल ठीक हूं नियार जी फिर रुचिता कहती है कोई बात नहीं नियार जी साइद अभी भी हम दोनों की नजर लगी वी है जो इस सिसे पर उतर गई और ये तूट गया तो नियार कहता है कि सिसे की चिंता नहीं है मुझे रुचिता मैं दोबारा ले आओंगा लेकिन मैं तुम्हें दोबारा नहीं खोना चाता कुछ नहीं होगा नियार जी मुझे मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगी रुचिता ऐसा कहती है फिर इदर रुचिता मंदिर से पूजा करके आती ही होती है इ भी तो बहुत तेज़ चलने लग जाती और एकदम से बंद हो जाती है अखिर ऐसा क्या है उस काच में तो रुचिता कहती है निहार जी ये रखवा दीजी और आज ये खाना खालीजी निहार कहता है आज तो मुझे बहुत अच्छी सुगंदा आ रहे हैं ये खाने की क्या ब दिनों बात बनाया जो है फिर रुचिता निहार को बुलाने के लिए जाती है निहार कमरे में खड़ा उस काच को देख रहा होता है फिर रुचिता निहार से कहते है निहार जी आप क्या कर रहे हो इस सीसे से परदा हटाने के लिए आप क्या खास इंसान को बुलाएंगे निहार कहता है नहीं रुचिता मैं तो हटाने ही वाला था पता नहीं कहां खो गए निहार जी अब खाने को चलिए सब आपका इंतिजार कर रहे हैं जैसे ही निहार जाने वाला होता है तो उस काच में सेवा जाती है निहार जिसे सुनकर निहार रुख जाता है फिर निहार कह प्रवेश फिर निहार आता है नीचे खाने के लिए निहार के एटे इनरेस केते हैं अरे बेटा निहार इतना क्या टाइम लगा दिया पापा अपने बेटे का थोड़ा सा इंतिजार कर लेंगे तो आपको हार्ट एटेक नहीं आ जाएगा निहार ऐसा कहता है जीसे सुनकर सब लोग हके बके रह जाते हैं अरे मजजाक कर रह था यार आप लोगों ने दिल पे ले लिया बात को सवारते हुए निहार कहता है निह हमें तो कोई खराबी नहीं लग रही है और तुमें ऐसा क्यों लग रहा है तो नियार कहता है कि आपको खाना है तो आप खाईए मुझे तो इसमें मिट्टी का टेस्ट आ रहा है मुझे कोई स्वादिष्ट नहीं लग रहा यह खाना तो रुचिता कहती है नियार जी आपका टेस्ट कब बदल गया मुझे पता ही नहीं चला तो पुनम कहती है कि बेटा तुम्हें खाना पसंद नहीं है तो मत खाओ तो दादी पुनम को कहती है कि तुम्हें निहार को डाटना चाहिए और तुम उल्टा उसको इस सपोर्ट कर रही हो ये गलत बात क्यों कर रही हो पु available ruchita चूर हो जाती है निहार फिर कमरे में जाता है ये क्या एक निहार बैठा यह निहार बीरॉर्ण में कैद है काच में अंदर कैद निहार कहता है रuchita मुझे बाहर निकालो यहां से बाबा के रूप में निहार कहता क्या है क्या रुचिता रुचिता चिला कर तू मेरे सर में दड़ दे रहा है तुझे तो ना कोई देख सकता है और ना कोई सुन सकता है काच के अंदर कैद निहार कहता है कि ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ मैं कोई बुरा सपना तो नहीं देख रहा हूं तो बाबा के रूप का अंस जिन्दा है मैं भी जिन्दा हूं बस उस अंस तक पहुचने का जर्या चाहिए था हमें और अपनी सक्तियों से इससे को हमें घर में लाना था अच्छा था उस समय रुचिता के उपर वास निहार ने नहीं इस बाबा की सक्तियों ने गिरा कर उस काच को तोड़ा था फिर काच में कैद निहार कहता है नहीं नहीं ये क्या है सब कुछ नहीं होता ये भस में ये बिचू मैं यकीन नहीं करता इन बातों पर मुझे बार निकलो तुम तो बाबा के रूप में निहार हसते हुए कहता है कि हम इतनी आसानी से तुझे निकलने नहीं देंगे तेरी वहा देवी की सक्तिया लेने के लिए आतूर है काच में कैद निहार कहता है कि मुझे तुम्हारी इन बातों में कोई इंट्रेस्ट नहीं है अपने जादू टोना से मुझे इस काच से बाहर निकलो वर्ना तो बाबा कहते हैं कि वर्ना क्या क्या करेगा तू तुझ जैसा कैद में रहने की क्योंकि अब जिन्दगी भर तुझे इस ही कैद में रहना है इतने में रूचिता आ जाती और यह देखकर उसकी आंके फटी की फटी रह जाती है इसे के साथ एपिसोड कि समाप्ती हो जाती है और आगे के खराब कर दी मेरी चैन से सो भी नहीं सकता इस कर में निहार की कॉलर पकड़ते वे निहार से कहते हैं कि निहार ये बात कहते वे तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई भगवान का अनदर करने की तुमने सोची भी कैसे ऐसा कहते वे निहार पर हाथ उठा देते हैं पर निहार निहार अगर पहली बार आये तो चैनल को सब्सक्राइब करना न बुले धन्यवाद